किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी। आज मैं डॉक्टर रोहित नेरीवाल जी के पास आया हुआ हूं, उनके फार्म पर, और मैंने जैसा आपको बताया था ये सीताफल और नींबू की बागवानी करते हैं। इस वक्त हम खड़े हैं इनके नींबू के बाग में। डॉक्टर रोहित मेरे साथ हैं। ये जो बाग है ये इन्होंने HIGHDENSITY पर लगाया हुआ है और ये बताएंगे कि ये इन्होंने HIGHDENSITY पर क्यों लगाया और नींबू की बागवानी करने की ही क्यों सोची। आइए पहले ये दो बातें पूछते हैं डॉक्टर रोहित।
नमस्कार किसान साथियों, जिस प्रकार हमारी चर्चा हो चुकी है कि मेरे पास में करीब पंद्रह एकड़ का नींबू का बगीचा है। नींबू को सेलेक्ट करने के कारण सबसे बड़ा ये रहा है कि एनआरसीसी नागपुर द्वारा मुझे मार्गदर्शन काफ़ी इजीली अवेलेबल था यहाँ पर। इसमें मेरे पास में परमालिनी, साई सरबती, बालाजी, विक्रम ऐसे पांच प्र-, प्रजाति के नींबू के पौधे लगाए हुए हैं।
किसान साथियों, जहां पर हम खड़े हैं ये आप देखिए, ये पेड़ है, ये चार साल का बाग हो चुका है और ये जो डिस्टेंस है इनके बीच की, दो पौधों के बीच की डिस्टेंस है ये दस फीट है, आपकी तीन मीटर, ये दस फीट है।
दस फुट,
और ये जो लाइन से लाइन के दूर की, ए, जो दूरी है ये तेरह फीट है, लगभग चार मीटर है। ये तेरह फीट, ये, ये देखिए तेरह फीट है किसान साथी। अब मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि डॉक्टर रोहित से जो मेरी जान पहचान हुई थी वो मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से ही हुई थी, और जब इन्होंने बताया तो मुझे बहुत अचंभा लगा। देखिए, ये आपके लिए बहुत अच्छा प्रैक्टिकल है। मेरी इच्छा थी कि मैं इनके बाग में आऊँ और आप लोगों को ये बताऊँ। आप ये देखिए दस मीटर, दस फीट पर ये पौधे मिल गए हैं, जो चार साल के पौधे हैं ये मिल गए हैं। और जो ये थोड़ी दूरी आपको दिखाई दे रही है, ये वाली दूरी, जो ये दूरी दिखाई दे रही है, ये इसलिए है कि डॉक्टर रोहित इनको हर वर्ष कटवाते हैं। और अब हम इनसे जानेंगे कि इस पर इन्होंने चार साल में अभी तक कितना खर्चा किया है और क्या ये दूरी सही है। इतनी दूरी पर लगाना एक किसान के लिए संभव है ये तरीका। तो चलिए हम जानते हैं। ये बताइए कि आपने इनकी कटिंग अभी तक चार बार कम से कम की होगी।
हाँ, चार साल में चार बार हो चुकी है।
हाँ, तो उसमें आपने कितना खर्चा कटिंग पर किया अभी आप ये?
चार साल में करीब करीब चार बार, हर साल एक एक बार कटिंग हुई है। इसमें सर्वाधिक कटिंग का खर्चा मुझे इस वर्ष आया दो हज़ार बीस में चार साल में लगभग अपन ये आप गणित लगा सकते हैं कि लगभग नहीं नहीं चार से पाँच लाख रुपए मैंने खर्च सिर्फ कटिंग कटिंग में खर्चा किया है। HigHDENSITY PLANT POPULATION में प्लांट की कैनोपी, प्लांट के शेप वो सब मेंटेन करने हैं तो उसकी जो कटिंग सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है, उसके हिसाब से मैंने किया। अब ऐसा लगता है कि ये HIGHDENSITY PLANT POPULATION जो है एक ये लेवल पर मैंने किया है, वो किसान के लिए थोड़ी सी कठिन है। वायबिलिटी जो है उसके लिए मैं एडवाइस नहीं करूँगा।
पता चल गया। ये जो चार साल वाला बाग है जिसमें हम खड़े हैं, ये कितने एकड़ में है और कितने पौधे हैं इसमें?
चार साल वाला बाग जो है अपने सात एकड़ में है और इसमें चौबीस सौ पौधे हैं।
तो देखिए ये तेरह बाई दस पर लगा हुआ बाग है और इसमें इसमें चौबीस सौ पौधे लगाए हैं। अब हम इसकी थोड़ी गणना डॉक्टर साहब के मुंह से ही सुनेंगे कि अगर हम इसे बीस बाई बीस पर लगाते, अगर हम इसे बीस बाई बीस पर लगाते तो सात एकड़ में सात सौ सत्तर पौधे लगते,
बस
कुल सात सौ सत्तर पौधे लगते। और हमने पौधे कितने लगाए इसमें? चौबीस सौ, यानी कि हमने इसमें लगभग साढ़े तीन गुना पौधे ज़्यादा लगाए।
चौबीस सौ।
उन पौधों की कॉस्ट, अगर हम एक पौधे की कॉस्ट पचास रुपये भी मानकर चलते हैं तो आप देखिए वो खर्चा जोड़ लीजिए, उनके लगाने का खर्चा जोड़ लीजिए, उनके खाद का खर्चा जोड़ लीजिए, और जो कटिंग चार लाख हम मानकर चले हैं चार साल तक की, उस कटिंग का खर्चा मेरे हिसाब से जो हमें मिनिमम कटिंग करनी पड़ती है इसमें, जो बार-बार नावेद भाई बताते हैं, वो एक लाख से ज़्यादा नहीं होता। तो अब करते हैं कि अंदाजन इन्होंने कितने लाख रुपए इस पर अभी तक खर्च कर चुके हैं, जबकि अभी एक भी फसल नहीं है। हमें डॉक्टर साहब इसके बारे में
ये पौधे मैं एनआरसीसी नागपुर से जो लाया था लगभग तीस रुपये प्रति पौधे के हिसाब से लाया था। चौबीस सौ पौधे वो लगे और इसमें गड्ढा करके झाड़ लगाने के हिसाब से बीस रुपये प्रति पौधा वो दिया। खाद वगैरह का एक बीस रुपये आसपास खर्चा और वो पकड़ लीजिए। बाकी मार्किंग मार्किंग वगैरह और पानी व्यवस्था वगैरह नहीं, शुरुआत में पहले वर्ष ही मेरा लगभग सौ रुपये प्रति पौधा तो खर्चा वो आ ही गया था। साल भर का बाकी जो है मेंटेनेंस वगैरह के हिसाब से अपने।
साल भर
और उसके बाद में हर वर्ष उसकी खाद की व्यवस्था तो ये सात एकड़ में लगभग अपन ये पकड़ सकते हैं कि भैया पिछले चार साल पाँच साल में मैंने आठ से दस लाख रुपए
खर्च कर
खर्च कर दिया हूँ या HIGHDENSITY के इसमें।
तो देखिए इसमें आठ से दस लाख रुपए हम फिर भी आठ लाख रुपए कम से कम मानकर चलते हैं। अब आप आठ लाख में इसका दूसरी सिनेरियो देखिए, इसका दूसरी तरफ से देखिए, अगर हम इसमें सात सौ सत्तर पौधे लगाते तो हमारा खर्चा कितना होता डॉक्टर साहब का अब तक? ज़्यादा से ज़्यादा दो लाख रुपए। अगर आप चार गुना मानकर चलते हो पौधे को तो दो लाख रुपए होता।
हाँ हाँ।
हमने कितना खर्चा अधिक किया? छः लाख रुपए। किसान साथियों, छः लाख रुपए पर अगर आप आठ परसेंट भी इंटरेस्ट लेते हैं तो कितना बैठता है? अड़तालीस हज़ार प्रति ईयर आपको जो है ना इंटरेस्ट मिलता है। वो इंटरेस्ट इन्होंने खोया है, छः लाख रुपए खोए हैं, तो अड़तालीस हज़ार के हिसाब से अगर आप छः लाख में जोड़ते हैं तो तीन लाख रुपए वो हो जाते हैं आपके। तो नौ लाख रुपए का नेट लॉस अभी तक हो चुका है। ये है एक पहला जिसे आपको सोचना चाहिए। अब हम दिखाते हैं कि इससे कैसे पौधे लगते हैं। आइए मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें दिखाता हूं जो मैं सुबह से आज डॉक्टर रोहित के साथ देख रहा हूं और डिस्कस कर रहा हूं। किसान साथियों, ये तेरह फीट में जो डॉक्टर रोहित हैं, इनका ट्रैक्टर चलता है, बड़ा वाला ट्रैक्टर है, इनका छोटा नहीं है ट्रैक्टर जो है ना।
बड़ा ट्रैक्टर।
तो आप ये देखिए, आ जाओ, जो पहली बताते हैं, एक Amazing Kisan डॉट कॉम पर एक लेख है, nimboo ki bagavani का सच, और वो नावेद जी ने मुझे लिखकर भेजा था, मैंने सिर्फ एडिटिंग की थी, उसमें ये बात लिखी हुई है। आप देखिए कि ये देखिए टूटा हुआ है ये यहाँ से। ये क्या कारण है कि ये जब ट्रैक्टर चला है तो कटिंग के बाद भी यहाँ से कटिंग हो गई इसकी, देखिए ये कटिंग की हुई है यहाँ से, ये कटिंग की हुई है इनकी यहाँ से, तो ये ट्रैक्टर से टूटी है। और आप देखिए ये कैंकर की वजह से ये हालत है इसकी। जब भी रगड़ाई होगी, कहीं भी होगी, तो ये कैंकर आएगा और आपकी ये शाखाएं सूखने लगेंगी। आप देखिए कितनी ज़बरदस्त कटिंग है यहाँ से। अगर ये कटिंग न होती तो मैं डॉक्टर साहब से ये डिस्कस कर रहा था कि ये पौधा यहाँ तक हो जाता, यानी कि जो ये बीच वाली लाइन है, अगर इन तीन लाइनों को ले लो, हम इस बीच वाली लाइन को हटा दें तो यहाँ पर हमारी मुश्किल से तीन फीट जगह बैठती। पहला, पौधा बड़ा होता तो उस पर फल भी ज़्यादा आएंगे, दूसरा कटिंग का पैसा बचता, तीसरा खाद का पैसा बचता, और चौथा जो आपकी खाद डालने की और बाकी देखभाल की मजदूरी है वो भी बचती। तो अभी मैं डॉक्टर साहब से एक रिक्वेस्ट कर रहा था कि डॉक्टर साहब मेरे कहे से इनमें से दो लाइन बीच में से एक एरिया की छोटे की दो लाइन हटाइए और एक एक पौधा बीच से कम कर दीजिए और उनकी कटिंग मत कराइए। किसान साथियों, जो बार बार नावेद भाई कहते हैं कि नींबू में कटिंग नहीं होती, नींबू में कटिंग पहले दो साल में होती है और वो सिर्फ हम यहाँ से कहते हैं दो से तीन फीट तक, ताकि ये शाखाएँ ज़मीन न छुएं। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि ये शाखाएँ ज़मीन न छुएं। इसके बाद जो साइड में बढ़ती हैं उनको नहीं काटना है। हमें पहले दो साल में केवल जो जब हम यहाँ से कटिंग करते हैं तो यहाँ से सूट निकलेंगी, जो हमारी हरी शाखाएं होती हैं। कुछ भाई मुझसे बार-बार पूछते हैं कि सूट क्या होती है। जो हरी शाखाएं होती हैं शुरू में बहुत गहरी हरी होती हैं और सीधी ऊपर की तरफ चलती हैं, वो भी इसलिए काटते हैं कि सबसे अधिक जो भोजन की मात्रा है वो ले लेती हैं और ये मात्रा हमारे पौधे को बढ़वार में मिले, इसलिए उसको हमें काटना चाहिए। जब पौधा बड़ा हो जाता है फिर नहीं काटते हैं और दो साल बाद उन पर भी फल आने शुरू हो जाते हैं। तो अगर ये नहीं काटते, इनके पौधे यहाँ तक हो चुके होते, ये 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 जो पौधा है अगर इसको हटा दे, ये यहाँ तक हो चुका होता। देखिए कितना सुंदर नींबू लगा हुआ है इस पर, ये देखिए, ये परमालिनी का नींबू है इनका, ये देखिए कितना खूबसूरत नींबू है। ये परमालिनी की पहचान है कि ये थोड़ा सा जो इसका ये होगा, जो मेन चोंच होगी इसकी, इसके चारों तरफ थोड़ा सा दबा हुआ होगा है। ये परमालिनी की पहचान है। बाकी आप इधर से कर दोगे तो आपको ये साई सरबती लगेगा बिल्कुल। तो सिर्फ यहाँ से पहचान है, उसमें ये दबा हुआ नहीं होता है चारों तरफ से। तो किसान साथियों, ये था मेरा अनुभव। आप देखें, जितना भी अगर देखेंगे आप, ये ये इसमें बहुत ज़बरदस्त कैंकर आया हुआ है और ये शाखाएं हैं। अब अगर डॉक्टर रोहित ये देखिए, इधर दिखाओ इधर, ये देखिए आप यहाँ से कितनी ये ये सब कैंकर के कारण मरी हुई है और ये सब सूखी हुई है, इनको हटाना चाहिए। ये देखिए बिल्कुल बेकार हो गई।
बेकार हो गया।
लेकिन अगर ये इनको हटाने लगे तो कितना खर्चा आएगा, मुझे पता है कि डॉक्टर रोहित के दिल पर क्या गुजर रही होगी कि त्यागी जी कह रहे हैं एक लाइन हटा दो, एक पौधे हटा दो, तो आपको कितना, मतलब एक लाइन का मतलब है 21 पौधे साहब है।
इक्कीस पौधे।
एक एक पौधा हटाओगे तो 21 में से 10 हट जाएंगे, कुल 11 पौधे बचेंगे। इनके दिल पर क्या गुजरे, कह रहे त्यागी जी इस बार की फसल ले लूँ, उसके बाद में मैं अवश्य हटाऊँ। मैंने कहा नहीं, आप अगली कटिंग नहीं कराएंगे। तो किसान साथियों, इनसे एक बार फिर जानते हैं कि आपका अनुभव इस बारे में क्या रहा और आप किसानों को क्या सलाह देंगे इसके बारे में।
मेरा नींबू के बारे में, बागवानी के बारे में सबसे यही रहेगा सभी किसानों से कि नींबू के पौधे सबसे बेहतरीन 20 बाय 20 पर ही है, इससे कम का अंतर न रखें। इसमें बाकी झाड़ों की संख्या का, खाद की संख्या का प्रमाण, रोगराई, ये झाड़ नज़दीक होने के कारण इस पे कैंकर, बैक्टीरियल ब्लाइट और बाकी इतर संसर्गजन्य जो रोग वो है वो भी ज़्यादा जल्दी स्प्रेड होता है। वही अगर 20 बाय 20 पे रहेगा तो झाड़ से झाड़ में रोगों के स्प्रेड, रोग के स्प्रेड के इसमें कमतरता आएगी, बीमारी ज़्यादा जल्दी पसरेगी नहीं और ज़्यादा जल्दी कंट्रोल में आएगी और खर्चा भी आपको काफ़ी कम लगेगा। कटिंग का तो खैर है ही है, कटिंग प्रूनिंग का है, खाद का प्रमाण कम हो जाएगा और साथ ही में जो पीरियड में आप कोई बीच में उसकी इंटर कल्टीवेशन में, इंटर क्रॉप में कुछ ना कुछ क्रॉप ले सकेंगे, चना हो गया, सोयाबीन हो गया, ऐसे क्रॉप बीच में ले सकेंगे अगर 20 बाय 20 रखा। ये HIGHDENSITY में जब अगर 10 बाय 14 में करते हैं तो हम उसमें किसी भी प्रकार का कोई भी इंटरक्रॉप ले नहीं सकते और वो पूरे चार साल अपने को खाली इंतज़ार ही करना पड़ता है, पैसा खर्चा ही करना पड़ता है।
किसान साथियों, ये थे डॉक्टर रोहित गनेरीवाल और बड़े किसान हैं और डॉक्टर हैं। इनकी मिसेज गायनोकोलॉजिस्ट है, बहुत अच्छा हॉस्पिटल है, छोटी सी फैमिली है, दो बच्चे हैं। ये शौक से करते हैं इस काम को और उधर का काफ़ी पैसा इन्होंने इस बागवानी में अभी तक लगाया है। आप सोचिए, सात एकड़ में मेरे हिसाब से नौ लाख रुपए एक्स्ट्रा ये खर्च कर चुके हैं, तो वो आमदनी होती तो ये तो कर सके हैं। जैसे मैंने आठ बाई पाँच पर अमरूद का बाग लगाया था, बाद में मैंने कटवा दिया। लेकिन किसान साथियों, जिस, जो किसान जिसके पास और कोई आमदनी है वो नहीं कर सकेगा। और आप इस भुलावे में मत आएँ कि HIGHDENSITY से ज़्यादा आमदनी होती है और पर्टिकुलर नींबू में, नींबू में बिल्कुल भी मत करिए। मैं तभी कहता हूँ बीस बाई अट्ठारह या बीस बाई बीस पर ही आप करें। इसी के साथ हम विदा लेते हैं और धन्यवाद करते हैं डॉक्टर रोहित जी का, जो हमारे होस्ट भी रहे हैं। और शायद आज रात हम यहाँ और रुकेंगे, अभी हमें कहीं और जाना है। और हमें बहुत अच्छा लगा, मेरी तो पूरी थकान उतर गई तीन दिन की, और एक अच्छे मित्र मिले इतनी दूर में। और ये था आप लोगों के लिए हमारी छोटी सी नींबू पर प्रेजेंटेशन। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।